हेलो दोस्तों, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको पेट से जुड़ी समस्या, गैस अपच आदि बीमारी को दूर करने के घरेलू नुस्खे और ठीक करने का तरीका बताएंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आइए वीडियो की ओर चलते हैं। गर्मियों में अधिक मसाले वाले खाने और तले हुआ खाने के कारण कई बार एसिडिटी हो जाती है। एसिडिटी के दौरान जी मिचलाना, उल्टी आना, ब्लोटिंग और सीने में जलन जैसी समस्या हो सकती है। ऐसे में काफ़ी असहज महसूस होता है। एसिडिटी की समस्या आपको कभी भी और कहीं भी हो सकती है। एसिडिटी को दूर करने के लिए आप दवाई ले सकते हैं, लेकिन कुछ लोग इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए घरेलू नुस्खे आजमाते हैं। एसिडिटी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप कौन से घरेलू नुस्खे आजमा सकते हैं, आइए जानते हैं। नंबर एक, अजवाइन। अगर आपको गैस, कब्ज और एसिडिटी बनती है तो आप अजवाइन का सेवन कर सकते हैं। अजवाइन में मौजूद तत्व गैस और कब्ज को कम करने में मदद कर सकते हैं। गैस, कब्ज और एसिडिटी से छुटकारा पाने के लिए आप खाना खाने के बाद एक चम्मच अजवाइन के बीज चबा सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो अजवाइन का पानी भी पी सकते हैं। आप अजवाइन को सब्जी, दाल और परांठों में भी डाल सकते हैं। अजवाइन खाने के बाद आपके पेट से गैस आसानी से निकल सकती है। नंबर दो, सौंफ। गैस, कब्ज और एसिडिटी से छुटकारा पाने के लिए आप सौंफ का सेवन भी कर सकते हैं। सौंफ की तासीर ठंडी होती है। ऐसे में अगर आप सौंफ का सेवन करेंगे तो इससे एसिडिटी के कारण होने वाली जलन शांत होगी। साथ ही सौंफ खाने से गैस और कब्ज से भी छुटकारा मिल सकता है। सौंफ खाने से आंतों को भी लाभ मिलता है। आप रोजाना खाना खाने के बाद सौंफ खा सकते हैं। इससे गैस, कब्ज और एसिडिटी में काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। नंबर तीन, पपीता। पपीता खाने से भी आपको गैस, कब्ज और एसिडिटी से निजात मिल सकता है। गैस, कब्ज और एसिडिटी सभी पाचन से जुड़ी बीमारियां होती हैं। पपीता खाने से पाचन और पेट से जुड़ी सभी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। आपको बता दें कि पपीते में पेक्टिन नामक तत्व होता है। यह तत्व पेट के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। पपीता खाने से गैस, कब्ज और एसिडिटी जैसी पाचन की समस्याओं में काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। अगर आप रोज़ाना सुबह खाली पेट पपीता खाएंगे तो इससे आप कब्ज की दिक्कत से बच सकते हैं। नंबर चार, आंवला। गैस, कब्ज और एसिडिटी से छुटकारा दिलाने में आंवला का सेवन करना भी फायदेमंद हो सकता है। अगर आपको पाचन से जुड़ी ये समस्याएं हैं तो आप रोज़ रात को आंवले का पाउडर खा सकते हैं या फिर सुबह खाली पेट सीधे तौर पर आंवला चबाकर खा सकते हैं। आंवले में विटामिन सी होता है। यह आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। रोज़ाना आंवला खाने से आप मौसमी बीमारियों से भी बच सकते हैं। नंबर पाँच, एलोवेरा जूस गैस, कब्ज और एसिडिटी से छुटकारा पाने के लिए आप एलोवेरा जूस का सेवन भी कर सकते हैं। एलोवेरा जूस में एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। ऐसे में अगर आप रोजाना एलोवेरा का जूस पिएंगे तो आपको काफ़ी लाभ मिल सकता है। एलोवेरा गैस, कब्ज और एसिडिटी को कम कर सकता है, साथ ही पेट की सूजन में भी राहत दिलाता है। रोजाना सुबह खाली पेट एलोवेरा जूस पीने से आपका पेट आसानी से साफ हो सकता है। नंबर छः, गुड़। गुड़ में पोटेशियम और मैग्नीशियम होता है। गुड़ का सेवन करने से आपको आराम मिल सकता है। इसलिए एसिडिटी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप गुड़ के छोटे टुकड़े को भी खा सकते हैं। ये सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। नंबर सात, जीरा गैस की परेशानी को दूर करने के लिए जीरे को, को काफ़ी असरदार माना जाता है। जीरा एसिड न्यूट्रलाइजर के रूप में जाना जाता है। यह न केवल पाचन की दिक्कतों को दूर करता है, बल्कि यह पेट दर्द से भी राहत दिलाता है। भोजन के बाद भुने हुए जीरे को एक गिलास पानी में डालकर पीने से आपको लाभ मिल सकता है। नंबर आठ, छाछ। नियमित छाछ पीने से पेट से जुड़ी समस्याएं खत्म होती हैं। खासतौर पर गैस की परेशानी होने पर इसको पीने से पेट का पीएच सही रहता है और एसिडिटी दूर करता है। बता दें कि छाछ में लैक्टिक एसिड पाया जाता है, जो गैस्ट्रिक एसिडिटी से आपको राहत दिला सकती है। इसके सेवन से पेट को ठंडक मिलती है और हाथ पैरों में जलन की समस्या से भी राहत मिलती है। नंबर नौ, केला। पेट में जलन, गैस, एसिडिटी की परेशानी को दूर करने के लिए केला बेहद असरदार माना जाता है। बता दें कि केले में पाए जाने वाले पेस्टिन तत्व खान पान की गड़बड़ी के कारण होने वाले कब्ज को दूर करता है। इसके लिए आप केला को चीनी के साथ मिलाकर खा सकते हैं। केले का नियमित सेवन करने से मुंह और पेट दोनों ही जगह के अल्सर से छुटकारा मिल सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो हो तो एक प्यारा सा कमेंट करें और दोस्तों और परिवारजनों को शेयर ज़रूर करें।